कहते हैं राजनीति में दो जमा दो चार नहीं होता और जो तस्वीरों में दिखता है वही सच नहीं होता। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि महाराष्ट्र सरकार ने जूस पिलाकर मनोज जरांगे पाटिल के आंदोलन के रथ को रोक दिया। लेकिन क्या इतने मात्र से इस आंदोलन का मकसद हासिल हो गया या फिर maratha andolan की इससे आगे की एक नई स्क्रिप्ट लिखी जा रही है? बहरहाल जो आंदोलन सरकार के लिए बड़ी मुसीबत बन सकता था उसे महज चौबीस घंटे के अंदर खत्म करवा दिया गया।
मराठा समाजाला ओबीसीच्या ओबीसीचे अधिकार, ओबीसीच्या सवलती दिल्या जातील।
राजनीतिक सूझबूझ और सटीक रणनीति की वजह से महाराष्ट्र सरकार ने मनोज जरांगे पाटिल के नेतृत्व में चल रहा maratha andolan रोक दिया। सब कुछ शांतिपूर्वक तरीके से हुआ।
छत्रपती शिवाजी महाराज की।
महाराष्ट्र के सीएम eknath shinde नवी मुंबई में आंदोलन वाली जगह पहुंचे। आंदोलन के लीडर मनोज जरांगे पाटिल के साथ एक हाइड्रोलिक क्रेन पर सवार हुए। छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति पर माला चढ़ाई और फिर मनोज जरांगे पाटिल को जूस पिलाकर उनका अनशन खत्म करवाया। बस फिर क्या था, नवी मुंबई के शिवाजी चौक में जुटे हजारों लोग खुशी से झूम उठे। ऐसा लगा जैसे उनकी कई सालों की मन्नत पूरी हो गई।
छत्रपति शिवाजी महाराज की।
दरअसल Maratha andolan का चेहरा बन चुके manoj jarange patil बीते रोज नवी मुंबई पहुंचे। उन्होंने मुंबई के आजाद मैदान में प्रदर्शन करने की इजाजत मांगी, लेकिन उन्हें परमिशन नहीं दी गई। इसके बाद जरांगे पाटिल ने महाराष्ट्र सरकार को चौबीस घंटे का अल्टीमेटम दे दिया कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी गई तो उनके हजारों लाखों समर्थकों को मुंबई आने से कोई रोक नहीं पाएगा।
इस अल्टीमेटम के तुरंत बाद महाराष्ट्र सरकार हरकत में आई। मराठा आरक्षण के मुद्दे पर अध्यादेश तैयार किया गया। इस अध्यादेश की जानकारी जरांगे पाटिल को दी गई, जिसके बाद उन्होंने अपना अनशन खत्म करने का भरोसा दिया।
इसलिए कई महीनों से महाराष्ट्र में जो maratha reservation को लेकर माननीय manoj jarange patil जी के नेतृत्व में आंदोलन चल रहा था, आज उसका बहुत अच्छी तरीके से निराकरण हुआ।
आंदोलन को खत्म करवाने के लिए खुद सीएम eknath shinde पहुंचे। manoj jarange patil को अध्यादेश का मसौदा सौंपा, जिसके बाद इस maratha andolan की रफ्तार पर ब्रेक लग गया।
लाखों की संख्या में वाशी में जो है सारे लोग आप देख सकते हो मराठा समाज के यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने जो है manoj jarange patil की सारी शर्तें जो है वो मान ली है और वो शर्तें मानने के बाद उसका जश्न मनाने के लिए यहाँ पे मराठा समाज के लोग सारे इकट्ठा हुए हैं।
आपको आगे की कहानी बताएं उससे पहले ग्राफिक्स के जरिए समझिए कि क्या आखिर मनोज जरांगे पाटिल की मराठा आरक्षण को लेकर मांगे क्या थी। मनोज जरांगे पाटिल की मांग थी कि मराठा समुदाय को फुल प्रूफ आरक्षण मिले और ओबीसी के तहत सरकारी नौकरियों और शिक्षा में आरक्षण मिले। साथ ही उन्होंने मराठा आरक्षण आंदोलन से जुड़े प्रदर्शनकारियों के खिलाफ दर्ज केस वापस लेने की मांग की और यह भी कहा गया कि सभी केस वापस लेने की तारीख तय हो। इसके अलावा मराठों को कुनबी जाति प्रमाण पत्र देने वाला एक सरकारी आदेश पारित करने की मांग रखी गई और मराठों के आर्थिक और सामाजिक पिछड़ेपन के सर्वे के लिए टीमें बनाने की मांग की गई।
इन सभी मांगों पर मनोज जरांगे पाटिल ने बीस जनवरी को महाराष्ट्र के जालना से आंदोलन की शुरुआत की। वहां से उन्होंने मुंबई के लिए कूच किया और उनका टारगेट था कि छब्बीस जनवरी को वो मुंबई के आजाद मैदान में डेरा डाल दें।
मगर उससे पहले ही महाराष्ट्र सरकार ने मास्टर स्ट्रोक चल दिया। pm modi और सीएम शिंदे के इस कदम से ये साफ हो गया कि केंद्र सरकार मराठा समुदाय को लेकर पूरी तरह गंभीर है। उनके हक दिलवाने में सरकार कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। इस बात के संकेत दो दिन पहले ही महाराष्ट्र के सीएम eknath shinde ने मीडिया से बात करते वक्त दिए थे।
मराठा आरक्षण पण सरकार देणार आहे। मराठा आरक्षण देण्याची भूमिका मी कालही आपल्याशी बोललोय। सरकारची भूमिका कालही तीच होती, आजही स्पष्ट भूमिका आहे। इतर ओबीसी कुठल्याही आरक्षणाला धक्का न लावता मराठा समाजाला आरक्षण देणार। सर त्या बाबतीमध्ये मागासवर्ग आयोग मोठ्या प्रमाणावर काम करतोय।
महाराष्ट्र सरकार ने जरांगे पाटिल की सभी मांगों पर एक अध्यादेश तैयार किया। उस अध्यादेश के कई मुद्दों पर महाराष्ट्र सरकार और जरांगे पाटिल के बीच सहमति बन गई। अब तक चौवन लाख लोगों के कुनबी होने का प्रमाण मिला है। सरकार ने उनकी वंशावली के मिलान के लिए कमेटी बना दी है। जिन सैंतीस लाख लोगों को सर्टिफिकेट दिया गया, उनका डाटा कुछ दिनों में maratha andolan के नेताओं को दे दिया जाएगा। कुनबी का रिकॉर्ड खोजने वाली कमेटी का कार्यकाल बढ़ाए जाने पर सहमति बन गई। तय प्रक्रिया के तहत आंदोलनकारियों पर दर्ज मुकदमे वापस लेने का जिक्र भी अध्यादेश में है और बच्चों की मुफ्त शिक्षा पर फिलहाल सरकार ने कोई ठोस जवाब नहीं दिया।
कुल मिलाकर मराठा आरक्षण को लेकर जितनी भी मांगे थी उनमें से ज्यादातर मांगों पर सहमति बन चुकी है। हजारों लाखों समर्थकों के साथ मनोज जरांगे पाटिल का जो काफिला मुंबई की ओर आगे बढ़ रहा था, अब वो भी थम चुका है। मराठा आरक्षण को लेकर महाराष्ट्र सरकार ने जो फैसला लिया है उसका असर आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव पर भी दिख सकता है।
क्योंकि पिछले लंबे वक्त से महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स इसी maratha andolan के इर्द गिर्द घूम रही है। केंद्र की मोदी सरकार भी इस बात को बखूबी जानती है कि मराठा समुदाय को साथ लिए बिना वो लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र का किला फतह नहीं कर पाएगी, इसलिए उसने सही वक्त पर बिल्कुल सही कदम उठाया। सरकार के इस फैसले की बारीकी को समझने के लिए आपको पहले महाराष्ट्र की मराठा कैलकुलेशन को समझना होगा। दरअसल महाराष्ट्र की कुल आबादी में तीस से तैंतीस प्रतिशत आबादी मराठा समुदाय की है। महाराष्ट्र में लोकसभा की अड़तालीस सीटें हैं और यह आबादी वहां बीस से बाईस सीटों पर निर्णायक मानी जाती है। इसके अलावा विधानसभा की दो सौ अट्ठासी सीटों में से करीब पिचासी सीटों पर मराठा समुदाय का असर माना जाता है। मराठवाड़ा मराठों का गढ़ है, जो विदर्भ में ओ बी सी समुदाय का दबदबा है। राज्य की अड़तालीस लोकसभा सीटों में से ग्यारह इसी इलाके में है। वहां की दस सीटों पर फिलहाल बी जे पी का कब्जा है।
मराठा आरक्षण के मुद्दे सुलझाकर मोदी सरकार ने लोकसभा चुनाव के लिए बड़ा मास्टर स्ट्रोक चला है। ये मुद्दा महाराष्ट्र की राजनीति में एक अरसे से चला आ रहा है, मगर इसे सुलझाने में जितनी गंभीरता इस सरकार ने दिखाई उतने पहले कभी नहीं दिखी।
और अब उम्मीद की जा रही है कि सरकार के इस फैसले का असर लोकसभा चुनाव में भी पड़ेगा। महाराष्ट्र की जिन बीस से बाईस सीटों पर मराठा समुदाय निर्णायक भूमिका निभाता है, अगर उनमें से पंद्रह से अठारह सीटें भी बी जे पी के खाते में चली गई तो मोदी के मिशन चार सौ को पूरा करने से कोई नहीं रोक पाएगा।
छत्रपती शिवाजी महाराज की।
अब तक आप ये सुन और समझ चुके हैं कि मराठा आरक्षण का मुद्दा असल में है क्या, मगर एक बार ये समझ लीजिए कि असल में वो मराठा समुदाय क्या है जिसके लिए आरक्षण की बात हो रही है। दरअसल ऐतिहासिक रूप से मराठा समुदाय एक योद्धाओं की जाति के तौर पर पहचाना जाता है। इनमें मुख्य रूप से किसान और जमींदार शामिल हैं, जो वहां की एक तिहाई आबादी के करीब है। महाराष्ट्र में ज्यादातर लोग मराठी बोलते हैं, मगर सभी मराठी भाषी लोग मराठा नहीं हैं। राजनीतिक रूप से मराठा महाराष्ट्र का प्रभावशाली समुदाय रहा है और अब तक महाराष्ट्र के जितने मुख्यमंत्री बने हैं उनमें ज्यादातर मराठा समुदाय से रहे हैं। मगर इसके बावजूद ये समुदाय पिछले कई सालों से अपने हक की लड़ाई लड़ रहा है। हालांकि मोदी ने बता दिया कि मराठों को उनका हक वो दिलवा कर रहेंगे। इस बात से मोदी विरोधी खेमे में हलचल मची हुई है। सबसे ज्यादा परेशान महाविकास अघाड़ी के नेता हैं, क्योंकि अब तक मराठा समुदाय को शिवसेना और एन सी पी का सियासी आधार माना जाता है। शिवसेना और एन सी पी दोनों ही पार्टियां फिलहाल दो धड़ों में टूटी हुई हैं और ऐसे में बी जे पी का मराठा समुदाय की तरफ हाथ बढ़ाना उनके विरोधियों को चारों खाने चित कर सकता है।
Maratha andolan पर महाराष्ट्र सरकार के फैसले ने उद्धव ठाकरे की चिंताएं भी बढ़ा दी हैं, क्योंकि उनकी पॉलिटिक्स मराठी मानुस के इर्द गिर्द घूमती है। लेकिन अब मराठी मानुस वाली पॉलिटिक्स में बी जे पी भी पूरी तरह से एंट्री कर चुकी है। मराठा आरक्षण का कार्ड चलकर बी जे पी ने उद्धव ठाकरे को धर्म संकट में डाल दिया है।
अभी भी बरकरार है। वो ये कि क्या सरकार के इस अध्यादेश से मराठा आरक्षण का मुद्दा सुलझ जाएगा? सवाल इसलिए
जय भवानी।
क्योंकि मराठा आरक्षण के इस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट में भी लंबी सुनवाई चली और पांच मई दो हज़ार इक्कीस को सुप्रीम कोर्ट ने मराठा आरक्षण को रद्द करने का फैसला सुनाया। उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने मराठा समुदाय को दिए गए आरक्षण को असंवैधानिक करार दिया था। कोर्ट ने कहा था कि पचास फीसदी आरक्षण सीमा तय करने वाले फैसले पर फिर से विचार करने की जरूरत नहीं है और मराठा आरक्षण इस पचास फीसदी की सीमा का उल्लंघन करता है। फिर इक्कीस अप्रैल दो हज़ार तेईस को सुप्रीम कोर्ट ने मराठा आरक्षण को रद्द करने के फैसले पर पुनर्विचार करने से इनकार कर दिया। हालांकि फिलहाल महाराष्ट्र सरकार ने राजनीतिक सूझबूझ से इस मुद्दे को सुलझा लिया और उम्मीद की जा रही है कि आगे ये मामला किसी कानूनी पचड़े में ना फंसे। बीजेपी के मास्टर स्ट्रोक से मराठा समुदाय गदगद है। जिस सपने को पूरा करने की आस में कई लोगों ने अपनी जान तक दांव पर लगा दी, वो अब पूरा होने की तरफ बढ़ चला है। और इसके साथ ही बीजेपी के प्रति, प्रधानमंत्री मोदी के प्रति मराठा समाज में विश्वास और भी मजबूत होता दिख रहा है। Bureau report, Times Now Navbharat.